पांच करियर्स HR में जो MBA करने के बाद आपको मिल सकते हैं वो है ये। आफ्टर MBA जो अर्ली करियर स्टार्ट जिसमें मिल सकता है वो HR एनालिस्ट का जॉब होता है। स्टार्टिंग सैलरी रफली चार साढ़े चार लाख रुपए से लेके सात आठ लाख के आसपास होती है। एक लार्ज फंक्शन होता है जिसे आप रिक्रूटमेंट स्लैश टीए फंक्शन बोलते हो, जो कि talent acquisition होता है। स्टार्टिंग सैलरी साढ़े तीन चार लाख रुपए से लेके आठ दस लाख रुपए की हो सकती है। तीसरा एक फंक्शन होता है जो कि HR जनरल के रूप में होता है, HR ऑप्स भी कहा जाता है। स्टार्टिंग सैलरी अगेन साढ़े तीन चार साढ़े चार लाख रुपए के आसपास हो सकती है। चौथा जो फंक्शन होता है ये तकरीबन लार्ज कंपनीज में होता है, which is L and D function. Average salary चार साढ़े चार लाख की है। दूसरा फंक्शन होता है जिसे हम लोग बोलते हैं HR बिजनेस पार्टनर्स। आप मान के चलिए साढ़े चार पांच चार साढ़े चार लाख की एवरेज सैलरी होगी। HR डिपार्टमेंट हमेशा एग्जिस्ट करता है, हमेशा इन डिमांड रहता है and every company hires for HR. All the best guys, thank you.